दिल्ली में अब तक मई और जून में एक भी हीट वेव का दिन नहीं है, यानी लू नहीं पड़ी है। अब क्यों नहीं पड़ी है? क्योंकि आमतौर पर मई और जून ही ऐसे महीने माने जाते हैं जो सबसे गर्म होते हैं। बताने के लिए हमारे साथ मौसम विभाग के डायरेक्टर कुलदीप श्रीवास्तव जी हैं। दिल्ली में लू ना पड़ना ये कितना अजीब है या एक तरीके से आप देखते हैं कि सामान्य स्थितियों की वजह से ऐसा हुआ है?
देखिए, ये हमारे पास सिचुएशन कह सकते हैं कि कभी-कभी आ जाती है। जैसे 2014 में देखेंगे हमारे पास इस तरह से कोई हीट वेव नहीं पड़ी थी। 2011 में भी देखेंगे उस समय भी हमारे पास हीट वेव की कंडीशन नहीं बनी थी। तो आप कह सकते हैं कि डेकेडल वेरिएशन होता है, उसमें एक दो साल आपके पास ऐसे रह सकते हैं जिस समय आपके पास हीट वेव नहीं पड़ती है। तो इस बार भी हमारे पास जो मुख्यतः मई और आप कह सकते हैं कि जो 10 से 12 जून तक का पीरियड होता है उसमें आपके पास हीट वेव की चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, जबकि तापमान 40 डिग्री से ज़्यादा रहता है और बहुत बारी आपके पास 45 डिग्री से ऊपर भी जाता है। आ, लेकिन आ, मई के महीने में हमारे पास इस बार जो है तापमान नहीं गया। इसकी मुख्य वजह हमारे पास आप कह सकते हैं कि दो साइक्लोनों का इफेक्ट था और साथ-साथ हमारे पास छः वेस्टर्न डिस्टर्बेंस थे जिन जिनका प्रभाव मैदानी इलाकों में पड़ा था और हमारे पास तापमान में वृद्धि नहीं हुई थी। हालांकि तापमान जो आप देखेंगे मीन मैक्सिमम टेम्परेचर वो हमारे पास थर्टी सेवन पॉइंट फाइव गया था, जो कि 2008 के बाद से सबसे कम था।
अच्छा, दूसरी बात हम ये भी देखते हैं कि मई में तो नहीं पड़ा, अब चूँकि लगभग लगभग पहला हफ्ता निकल गया है जून का, तो आने वाले दिनों में कितनी संभावना है, क्या रहेगा तापमान का ट्रेंड, कुछ बता पाएंगे?
हाँ, देखिए, अभी अगले तीन से चार दिनों तक हमारे पास तापमान में वृद्धि होने वाली है, क्योंकि हवाओं की दिशा हमारे पास उत्तरी रहेगी और इतना सिर्फ नमी ही रहेगी, इतनी रेनफॉल एक्टिविटी होने के चांसेस नहीं है। तो तापमान में अगले तीन से चार दिनों में वृद्धि होगी और जो तापमान है लगभग बयालीस डिग्री सेंटीग्रेड तक आपका चार दिन में पहुंच सकता है हमारे पास। आ, लेकिन उसके बाद चूँकि हमारे पास फिर से पूर्वी हवाओं का प्रभाव दिल्ली एनसीआर तक पड़ने के चांसेस हैं, तो दस तारीख के बाद से हमारे पास फिर से तापमान में गिरावट आएगी।
अच्छा, कई जगहों पर पूर्वी हवाओं का आपने जिक्र किया, तो कई उत्तर प्रदेश के कई इलाकों में और बाकी भी अलग-अलग इलाकों में इस समय बारिश की एक्टिविटी देखी जा रही है उत्तरी राज्यों में, उसकी क्या वजह? क्या ये केवल पूर्वी हवाएं हैं या कुछ और भी उसके साथ सिस्टम काम कर रहा है?
देखिए, हमारे पास जो ये सीज़न होता है मई और जून का, इसमें थंडर स्टॉर्म एक्टिविटीज़ हमारे पास बहुत ज़्यादा होती हैं। थंडर स्टॉर्म एक्टिविटी में जब आप, जब भी आपके पास तापमान बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, दिन का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, समटाइम आपका चालीस बयालीस डिग्री सेंटीग्रेड हो गया और साथ में आपके पास नमी आ गई, और अगर इसके साथ साथ कोई वेस्ट आपका वेदर सिस्टम भी रिलेटेड है, जैसे कि कल देखेंगे कि पूर्वी उत्तर प्रदेश में हमारे पास एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन था, टेम्परेचर भी काफ़ी बढ़े हुए थे और नमी भी आ गई, इनके चलते हमारे पास जो है जो क्लाउड फॉर्मेशन हुआ और थंडर स्टॉर्म एक्टिविटीज़ हुई थी जो काफ़ी इंटेंस थी।
तो हम क्या देखें अब दिल्ली के हिसाब से हम फिर करें और उत्तरी राज्यों के हिसाब से 29 जून को आमतौर पर दिल्ली में मानसून आता है, उससे पहले हम क्या कुछ उम्मीद कर सकते हैं? क्या अब लू चलने की संभावना बिल्कुल ना के बराबर, और किस तरीके का मौसम?
देखिए, फिलहाल जो तापमान में हमारे पास वृद्धि होगी वो बयालीस डिग्री सेंटीग्रेड तक अगले चार दिनों तक में हो जाएगी और उसके बाद तापमान में थोड़ी सी गिरावट होगी क्योंकि पूर्वी हवाएं आएंगी। और हम लोग हीट वेव तब डिक्लेयर करते हैं जबकि तापमान जो है 45 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर हो जाए या जो नॉर्मल है टेम्परेचर उससे साढ़े चार डिग्री ज़्यादा हो जाए। तो फिलहाल जो है हमारे पास दिल्ली का जो नॉर्मल टेम्परेचर है वो साढ़े चालीस डिग्री के आसपास है। तो अब अगर 45 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर हमारे पास जाएगा तभी हीट वेव होगा। तो फिलहाल अगले चार दिनों में इसकी संभावना हमारे पास नहीं है कि टेम्परेचर 45 डिग्री जाए। तो फिलहाल अगले चार दिनों तक हमारे पास हीट वेव नहीं चलेगा और उसके बाद फिर तापमान गिरने की संभावना है क्योंकि हमारे पास कुछ पूर्वी हवाओं का प्रभाव दिल्ली एनसीआर में रहेगा।
तो अब तक हीट वेव नहीं पड़ा है, अगले चार दिनों में तापमान तो बढ़ेगा लेकिन हीट वेव के कगार तक नहीं पहुंच पाएगा। तो उम्मीद यही कीजिए कि 15 जून के बाद ऐसे ही मौसम ठीक हो जाता है तो इस बार शायद दिल्ली में एक भी दिन ऐसा ना हो मई और जून के महीने में जब लू के थपेड़े आपको ना सहने पड़े।